तमाम जो आम की प्रजातियाँ हैं वो इस महोत्सव में देखने को मिलेंगी। आम की भिन्न भिन्न प्रजातियों का प्रदर्शन इस कार्यक्रम में किया जा रहा है। और देखिए ये लंगड़ा आम की स्टॉल जिस पर CM योगी आदित्यनाथ पहुँचे हैं और खुद जाकर एक एक स्टॉल पर वो तमाम आमों की प्रजातियों को चेक करते हुए नजर आ रहे हैं। और लखनऊ में आम महोत्सव का शुभारंभ हो गया है। आज लखनऊ में आम महोत्सव का शुभारंभ हुआ है जिसमें CM योगी आदित्यनाथ पहुँचे हैं। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। लखनऊ से ये लाइव तस्वीरें जहाँ पर CM योगी आदित्यनाथ आम महोत्सव में तमाम स्टॉल्स पर जाकर आमों का निरीक्षण करते नजर आ रहे हैं। और देखिए आम की जो तमाम प्रजातियाँ हैं वो इस एक आयोजन में आपको नजर आएँगी। आम की, आम की जो भिन्न भिन्न प्रजातियाँ होती हैं वो यहाँ पर प्रदर्शित की जा रही हैं। लखनऊ में ये आम महोत्सव का शुभारंभ किया गया है। आपको बता दें कि देखिए इस जो महोत्सव इसका आयोजन किया गया इसमें 725 से ज्यादा आमों की वैरायटी देखने को मिलेगी, यानी एक ही छत के नीचे 725 से ज्यादा आम के वैरायटी यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और ये महोत्सव आपको बता दें कि देखिए तीन दिन तक चलने वाला है। लगातार तीन दिन तक आमों का प्रदर्शन यहाँ पर किया जाएगा। इस अवसर पर CM योगी आदित्यनाथ ने यहाँ पर तमाम आमों का की प्रजातियों को देख रहे हैं, तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। जैसे कि हमने आपको बताया इस मेले में 725 आमों की प्रजातियों को प्रदर्शित किया जा रहा है और एक एक स्टॉल पर जाकर CM योगी आदित्यनाथ खुद आमों को देखते हुए नजर आ रहे हैं। CM योगी आदित्यनाथ ने आम महोत्सव में लगे स्टॉलों का निरीक्षण किया है और फिलहाल लगातार वो कर रहे हैं निरीक्षण। एक एक आम को वो देखते हुए नजर आ रहे हैं, उनकी खासियत भी वो जान रहे हैं। जो तमाम लोग वो स्टॉल्स पर खड़े हैं उनसे एक एक आम के बारे में वो जानकारी लेते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि उनके साथ कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव सिंह भी मौजूद है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव उनके साथ मौजूद हैं और लगातार एक एक स्टॉल पर जाकर CM योगी आदित्यनाथ एक एक आम का निरीक्षण करते हुए नजर आ रहे हैं। लखनऊ से ये तस्वीरें लाइव आपको दिखा रहे हैं। CM योगी आदित्यनाथ ने आम महोत्सव की स्मारक के विमोचन के साथ ही आम के उत्पाद, क्रय विक्रय और निर्यात के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य कर रहे लोगों को सम्मानित भी करेंगे वो। यानी तमाम जो किसानों की ओर से नई नई प्रजातियाँ लाने का प्रयास किया जा रहा है उनको सम्मानित किया जाएगा। और देश के आम को विभिन्न बाजारों तक पहुँचाने के लिए प्रयास करने की बात भी उन्होंने कही है। यानी सरकार की ओर से भी सहायता की जाएगी। तमाम किसान उत्पादक जो किसान हैं उनकी मदद सरकार यहाँ पर करती नजर आएगी, ताकि देश के बाहर भी जो विभिन्न प्रजाति के आम देश में उगाए जाते हैं वो पहुंचे और इसका मुनाफा भी सीधा किसानों को हो। और तस्वीरें लाइव लखनऊ से आपको दिखा रहे हैं, जहां पर एक एक स्टॉल पर जाकर CM योगी आदित्यनाथ आमों का निरीक्षण करते हुए नजर आ रहे हैं। उनके साथ कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव भी आपको नजर आ रहे हैं। प्रदेश भर के आम किसानों ने इस आम महोत्सव में हिस्सा लिया है। आपको बता दें कि देखिए तीन दिन तक यह आम महोत्सव चलने वाला है। 725 से ज्यादा वैरायटी इस आम महोत्सव में देखने को मिलेंगी। एक ही छत के नीचे 725 से ज्यादा आमों की वैरायटी यहां पर देखने को मिलने वाली है। और तमाम जो किसान हैं देश भर के जो आम उगाते हैं वो इस महोत्सव में शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। तीन दिन तक ये कार्यक्रम चलने वाला है, यानी 12, 13 और 14 जुलाई तक ये कार्यक्रम चलेगा, जहां पर तमाम किसान जो हैं वो तरह-तरह के आम जो हैं प्रदर्शित करते हुए नजर आएंगे। फिलहाल ये तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं लाइव, जहां पर CM योगी आदित्यनाथ स्टॉल्स पर जाकर निरीक्षण करते हुए आपको नजर आ रहे हैं और उनके साथ कैबिनेट मंत्री भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तीन दिन तक ये कार्यक्रम चलने वाला है, जहां पर जिस आम को आप ढूंढ रहे हैं वो आम भी आपको इस मैंगो फेस्टिवल में मिल जाएगा, क्योंकि 725 से ज्यादा वैरायटी आमों की यहां पर इसमें प्रदर्शित की जा रही है। CM योगी आदित्यनाथ भी आपको नजर आ रहे हैं। लगातार लाइव तस्वीरें लखनऊ से आपको दिखा रहे हैं। और आम से बनी जो आइसक्रीम्स हैं उनका भी प्रदर्शन यहाँ पर किया जा रहा है। आम से बने जो तमाम प्रोडक्ट्स हैं, जैम की बात कर लें या तमाम वो चीज़ें जो आम से बनाई जाती हैं, आम का अचार हो, वो भी यहाँ पर प्रदर्शित की जा रही हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं CM योगी आदित्यनाथ का यहाँ पर स्वागत किया जा रहा है और उन्हें एक आम की टोकरी भी यहाँ पर भेंट की गई है। तो आम महोत्सव को लेकर किसानों में खासा उत्साह, जहां पर 725 से भी ज्यादा आमों की प्रजाति यहाँ पर देखने को मिल रही है और एक एक आम का निरीक्षण यहाँ पर CM योगी आदित्यनाथ की ओर से किया गया है। उन्होंने तमाम जानकारियाँ भी स्टॉल्स पर जो लोग खड़े हैं उनसे ली हैं आमों के बारे में। और आप देखिए कितनी ज्यादा प्रजातियाँ हैं आम की, 725 से ज्यादा वैरायटीज यहाँ पर देखने को मिलेगी। और तीन दिन तक ये कार्यक्रम चलने वाला है, जहाँ पर CM योगी आदित्यनाथ आपको नजर आ रहे हैं। तमाम आमों का निरीक्षण करने के बाद वो वहाँ से बाहर निकल रहे हैं। उनके साथ कैबिनेट मंत्री भी मौजूद हैं और 800 से ज्यादा प्रजातियाँ आपको इस महोत्सव में देखने को मिलने वाली हैं। CM योगी आदित्यनाथ को आपने कुछ देर पहले देखा, जहां पर तमाम आमों का निरीक्षण करते हुए CM योगी आदित्यनाथ नजर आ रहे थे। एक एक आम के बारे में उन्होंने जानकारियां ली। इसी के साथ आम से बने जो तमाम नेचुरल प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे कि आम का अचार, आम से बना जैम और जो तमाम चीज़ें आम से बनाई जाती है, चाहे वो आइसक्रीम हो, उसका भी प्रदर्शन इस महोत्सव में किया गया था। और तीन दिन तक ये कार्यक्रम लगातार चलने वाला है, जिसमें भिन्न भिन्न प्रजातियां आपको आम की देखने को मिलने वाली हैं। 120 से ज्यादा किस्मों का यहाँ पर प्रदर्शन होगा।
कृषि उपज है उसको बढ़ावा देने के लिए आपके जो भी अपने राज्य मंत्री उद्यान और खाद्य प्रसंस्करण का भी स्वागत करता हूं, उपस्थित उप मुख्य सचिव जी का और मंच पर आसीन हमारे पद्म श्री डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब का भी स्वागत करता हूं, जिन्होंने भारत बायोटेक को आगे बढ़ाया। अब वो खाद्य प्रसंस्करण में भी अपना योगदान उत्तर प्रदेश में देना चाहते हैं। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को बताना चाहूँगा कि प्रदेश में लगभग 3.23 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में आम का उत्पादन हो रहा है और प्रदेश आम के उत्पादन में देश में नंबर वन है। 28 प्रतिशत देश का कुल उत्पादन आम का उत्तर प्रदेश से होता है, जो लगभग अट्ठावन लाख मीट्रिक टन है। और जैसे कि प्रदेश में नौ अलग अलग एग्रो क्लाइमेटिक जोन है, उसी प्रकार आमों की भी जो अलग अलग प्रजातियां हैं वो पूरे प्रदेश में अब विश्वविख्यात हो रही हैं। अगर हम देखें तो पश्चिम में हमारा बागपत बुलंदशहर में रिठौल है, चौसा है, सहारनपुर से लेके नीचे तक जो आता है पूरा पश्चिम का। फिर सेंट्रल यूपी में आते हैं तो हमारा जो दशहरी आम है उसको भी जीआई मिला हुआ है, रिठौल को जीआई मिला हुआ है, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर। फिर पूरब में जाते हैं तो बनारस का लंगड़ा और गोरखपुर बस्ती क्षेत्र का गौरजीत आम है। गौरजीत आम और चौसा को भी शीघ्र जीआई टैग मिलने वाला है। बनारस का जो लंगड़ा है मलिहाबाद और उसके आसपास के क्षेत्र का दशहरी है और रिठौल को हम लोग पहले ही ज्योग्राफिकल इंडिकेटर के में पंजीकृत करा चुके हैं। और ये सारे आम ऐसे हैं जो एक्सपोर्ट क्वालिटी के हैं और देशी और पूरे देश में इनका नाम है। और आज ये जो आम महोत्सव है ये ना केवल एक्सपोर्ट के लिए बल्कि देश विदेश में इसको और आगे बढ़ाने के लिए हम लोग के लिए एक बहुत बड़ा योगदान देगा। मैं ये भी बताना चाहूँगा मान्यवर कि इसकी महत्व को देखते हुए ही रहमान खेड़ा में जो सेंट्रल आईसीआर का इंस्टीट्यूट है वो स्थापित है, जो रिसर्च कर रहा है। और रिसर्च केवल इंस्टीट्यूट्स नहीं कर रहे बल्कि हमारे किसान भाई बहन भी नई नई प्रजातियां लेके आते हैं और उसकी वजह से वो भी बहुत इनोवेशन कर रहे हैं, जिसका आपने एक उदाहरण यहाँ पर कार्यक्रम में देखा, आपने प्रदर्शनी का अवलोकन किया उद्घाटन करके। और मैं पुनः आप सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। और अंत में मैं यही कहूँगा कि हमारी सांस्कृतिक विरासत भी आम है। मूल रूप से आम जो है इस देश की एक गौरव है। हम सब जानते हैं कि हमारे जो भगवान हनुमान जी थे उनको आम सर्वप्रिय फल था और उनकी जो कथा है कि उन्होंने सूर्य को निगल लिया था, वो आम समझ के ही सूर्य को निगला था। तो ये हमारी विरासत ही नहीं, हमारी सांस्कृतिक विरासत भी है और उसी से अब हम लोग किसानों की आय बढ़ाने के लिए इसको देश और प्रदेश में इसका प्रचार करेंगे। और आज एक जापान को एक हरी झंडी माननीय मुख्यमंत्री ने दिखाई, जिसकी वजह से अब ये आम अलग-अलग राज्यों में, पहले मिडिल ईस्ट में ज़्यादा जाता था, अब अन्य देशों में जैसे यूरोप, यूएसए, जापान और इन देशों में भी अब जा रहा है। और मैं बताना चाहूँगा इनको आगे बढ़ाने के लिए जो अभी कैबिनेट ने एक नीति अप्रूव की है एक्सपोर्ट की, उसमें हम लोगों ने जो भी खर्चा एक्सपोर्टर्स का आएगा उसका 25% स्टैंडर्ड फ्लैट हम लोग सब्सिडी राज्य सरकार से देंगे। और साथ ही साथ चाहे वो ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन हो, चाहे वो पेस्टिसाइड रेजिड्यू का सर्टिफिकेशन हो या वो गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस का सर्टिफिकेशन हो, उसमें जो खर्चा आता है एक्सपोर्टर्स का, एफपीओस का, जो भी या किसानों का, उसका भी भरपाई हम लोग अपने राज्य के कोष से करेंगे, जिससे कि ये आम अधिक से अधिक विदेशों में जाए। मैं इतना कह के पुनः माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार व्यक्त करते हुए, उनका स्वागत करते हुए, यहाँ किसान भाइयों और बहनों का स्वागत करते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे बीच में कृषि उत्पादन आयुक्त उत्तर प्रदेश शासन डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी जी अपने उद्बोधन से हम सभी को आमंत्रित कर रहे थे। उद्बोधन की इसी कड़ी को अनवरत आगे बढ़ाते हुए सादर आमंत्रित करते हुए हमारे बीच उपस्थित मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन श्री मनोज कुमार सिंह जी, जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन, वंदन, स्वागत।
नमस्कार माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय राज्य मंत्री जी उद्यान, APC Devesh ji, ACS horticulture doctor Ela, जिलाधिकारी लखनऊ, इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए आए हुए हमारे उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के किसान साथियों, उद्यान विभाग के अधिकारी साथियों, उत्तर प्रदेश एग्रीकल्चर के लिए देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक पावर हाउस की तरह है। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस तरह का खेती का माहौल पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। दुनिया में जितनी ज़मीन है उसके सिर्फ 10 प्रतिशत क्षेत्रफल पर खेती होती है। हिंदुस्तान में 45 प्रतिशत ज़मीन पे खेती होती है और उत्तर प्रदेश में ये आंकड़ा लगभग 70 प्रतिशत है। खेती में सबसे ज़रूरी चीज़ सिंचाई होती है। दुनिया में जितनी खेती हो रही है उसमें सिर्फ 21 प्रतिशत।